ही साफ कर दिया था कि बजट सत्र के दौरान एक एक करके दागी मंत्रियों से इस्तीफे की मांग की जाएगी। तेजस्वी इस मुद्दे पर पहले ही दिन से उठा रहे हैं सवाल और इसी कड़ी में आगे शराबबंदी, बेरोजगारी के मुद्दे पर सदन के अंदर और बाहर विपक्ष का लगातार हंगामा जारी रहा। इस दौरान सदन में बोलने नहीं देने का आरोप लगाकर तेजस्वी के नेतृत्व में विपक्ष ने राजभवन मार्च भी किया, साथ ही राज्यपाल से मुलाकात भी की गई। खास करके मंत्री ramsurat rai के मामले पर भी सदन में हंगामा लगातार जारी है। तेजस्वी ramsurat rai के इस्तीफे की लगातार मांग कर रहे हैं। वहीं तेजस्वी के एक बयान ने सदन में काफी हंगामा खड़ा कर दिया। जब तेजस्वी ने कहा कहां से मंत्री बन जाते हैं का बयान दिया तो पूरे सत्ता पक्ष ने एक सुर में नेता प्रतिपक्ष के बयान का विरोध किया और माफी की मांग की है। इस दौरान उप मुख्यमंत्री tarkishor prasad ने भी विधानसभा अध्यक्ष पर नेता प्रतिपक्ष को संरक्षण देने का भी आरोप लगाया। हालांकि इस बजट सत्र में मुख्यमंत्री नीतीश का उग्र रूप भी दिखा। वहीं पूरे सत्र में कई बार उप मुख्यमंत्री tarkishor prasad और नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव के बीच में तकरार देखने को मिली। तमाम जानकारी के साथ हमारे संवाददाता आशुतोष हमारे साथ जुड़ चुके हैं। आशुतोष, लगातार हम हंगामा देख रहे हैं, एक बार फिर से आज भी हंगामा देखने को मिल सकता है, क्योंकि नेता प्रतिपक्ष जिस तरीके से तमाम मुद्दों को भुनाने की कोशिश कर रहे हैं, सत्ता पक्ष को घेरने की पूरी कोशिश आज भी जारी रहेगी।
देखिए, राम नाम पर जो सियासत चल रही है वो उसका असर आज भी दिखेगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। दो मंत्री रामप्रीत पासवान और ramsurat rai, ramsurat rai पर तो पहले से भी हंगामा चल रहा है और आज तेजस्वी यादव ने साफ तौर पर कह दिया है कि कम से कम मंत्री के भाई की गिरफ्तारी तो होनी ही चाहिए, मंत्री को बर्खास्त किया जाना चाहिए। तो ये तेजस्वी यादव ने आज साफ तौर पर ऐलान कर दिया है कि एक हफ्ते में अगर मंत्री के भाई की गिरफ्तारी नहीं होती है, मंत्री के भाई का जो स्कूल बताया जा रहा है वहाँ अगर थाना नहीं खुलता है तो मुख्यमंत्री आवास का घेराव होगा। ये तेजस्वी यादव ने ऐलान कर दिया है। रामप्रीत पासवान दूसरे मंत्री हैं जिन पर आरोप है कि उनके उनके उनका बेटा जो नल जल योजना में जो गड़बड़ी हुई है उस जांच टीम में खुद जांच करने के लिए पहुंचा था। तो कहीं ना कहीं रामप्रीत पासवान को भी इस पूरे मामले में घेरने की कोशिश है। और चूंकि लगातार आप देखेंगे कि पिछले तीन चार दिनों से लगातार सदन में हंगामे का दौर है, तो आज भी कमोबेश वही परिस्थितियां रहेंगी। और चूंकि बजट के जो विभागवार जो काम थे वो लगभग कल निपटा लिए गए, अब कुछ और काम शेष बचे हैं। ऐसे में सदन में समय भी है विपक्ष के पास और विपक्ष चाहेगा कि इन दो मंत्रियों पर किसी न किसी तरह से कार्रवाई हो जाए और उसको लेकर के जो कह सकते हैं गतिरोध है वो लगातार बढ़ेगा और हंगामा के पूरे आसार यहाँ पर नजर आ रहे हैं।
जी बिल्कुल आशुतोष, और देखने वाली बात यह होगी कि कितना हंगामा आज एक बार फिर से देखने को मिलता है। शुक्रिया आपका तमाम जानकारी देने।